आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग 2022 में बिहार paramedical यानी D C E C P M और D C E C P M M का प्रवेश परीक्षा दिए थे और रिजल्ट यानी रैंक कार्ड आ जाने के बाद बिहार paramedical कॉलेज में एडमिशन के लिए अपना काउंसलिंग करा चुके थे। लेकिन क्या था, रैंक अधिक होने की वजह से इनको फर्स्ट लिस्ट में इनका जो नाम है ये नहीं आया था। तो ये लोग उसी दिन से इस इंतज़ार में है कि बिहार paramedical 2022 का सेकेंड seat allotment रिजल्ट आखिर कब आएगा। तो फाइनली आप सभी को बताने वाले हैं कि जो आप लोग का रिजल्ट है अपने ही मोबाइल से कैसे चेक होगा। इसके साथ साथ ये भी बताने वाले हैं कि वैसे स्टूडेंट जिनका रैंक बहुत ज़्यादा है तो इनको सेकेंड राउंड में भी अगर कॉलेज नहीं मिला है तो तीसरा रिजल्ट कब आएगा। इसके साथ साथ ये भी बताने वाले हैं कि मॉपअप काउंसलिंग क्या होता है, क्योंकि इस क्वेश्चन को बहुत सारे स्टूडेंट के द्वारा पूछा गया था कि सर paramedical का मॉपअप काउंसलिंग क्या होता है। तो अगर आप लोग इस वीडियो को वन तक देख लेते हैं तो आपके जितने भी डाउट्स है, आप लोग जितने भी कमेंट्स किए थे सभी का सटीक आंसर मिल जाएगा। अगर आप लोग बिहार paramedical 2022 के स्टूडेंट हैं और अपने ही मोबाइल से यह चेक करना चाहते हैं कि जो आप लोग का रिजल्ट है वो कैसे चेक होगा, तो सबसे पहले आप सभी को अपने मोबाइल में ये जो क्रोम ब्राउज़र है इसको ओपन कर लेना होगा। उसके बाद ये जो सर्च बार है यहाँ पे सर्च करना होगा B C E C E. तो आप लोग देख सकते हैं फाइनली यहाँ पे सर्च कर दिया गया है। अब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा और जैसे ही आप लोग अपने मोबाइल में बी सी ई सी ई को सर्च कीजिएगा उसके बाद आपको इसको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना होगा। और जैसे आप लोग स्क्रॉल कीजिएगा तो आपके मोबाइल के स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखेगा H T T P S B C E C E B board dot Bihar dot gov dot in, उसके नीचे लिखेगा बी सी ई सी ई। तब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम भी यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। और जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल के स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखेगा। क्या दिखेगा? बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, उसके नीचे लिखेगा Bihar combined entrance competitive examination board. तो हम इसमें आप सभी को बताने वाले हैं कि बिहार paramedical यानी D C E C P M और D C E C P M M दो हज़ार बाईस का seat allotment रिजल्ट कैसे चेक होगा और कब आएगा। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नहीं हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके पास जाते रहे। तो चलिए सबसे पहले बता दें कि वैसे स्टूडेंट जिनका सेकेंड राउंड में भी रिजल्ट नहीं आएगा तो उनको क्या करना होगा। तो इनका क्वेश्चन था कि थर्ड रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा। तो देखिए बिहार paramedical का थर्ड रिजल्ट नहीं आता है तो आप लोग बोलिएगा कि सर अगर सीट बच जाएगा तो क्या वैसे ही चला जाएगा? तो नहीं, देखिए थर्ड राउंड काउंसलिंग के रूप में मॉपअप काउंसलिंग होता है। तब आप लोग बोलिएगा कि मॉपअप काउंसलिंग क्या होता है। तो देखिए bihar paramedical, Bihar polytechnic, Bihar ITI, चाहे कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो, इसमें फर्स्ट और सेकंड राउंड में एडमिशन हो जाने के बाद जितने भी सीट बचता है तो उतना ही सीटों के ऊपर मॉपअप काउंसलिंग होता है। और मॉपअप काउंसलिंग के लिए आपको ऑनलाइन विलिंगनेस करना होता है। तब आप लोग बोलिएगा क्या यह काउंसलिंग है या क्या है। तो देखिए जिस प्रकार से आप लोग अपना रैंक कार्ड को डाउनलोड किए थे, ठीक उसी प्रकार से बिहार paramedical का मॉपअप काउंसलिंग होता है। यानी आपको वहाँ पे अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ को डाल करके सबमिट करना होता है। अगर आपका रैंक अच्छा होगा तो आपको बिल्कुल paramedical कॉलेज मिल जाएगा बिहार paramedical के मॉपअप काउंसलिंग में। देखिए पहले ऑनलाइन विलिंगनेस करना होता है और जैसे विलिंगनेस कीजिएगा तो उसके तीन से चार दिन बाद एक पीडीएफ आता है और उस पीडीएफ में बहुत सारा रोल नंबर होता है। तो रोल नंबर में अपना रोल नंबर को खोजना होता है और जैसे आप लोग अपना रोल नंबर को सर्च कीजिएगा तो उसके बगल में लिखा होगा कि पटना किस तारीख को कितना बजे जाना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और मैक्सिमम लोग जो भी लोग मॉपअप काउंसलिंग में भाग लेते हैं तो उनको एडमिशन मिल ही जाता है। अब चलिए आप सभी को बता दें कि बिहार paramedical के बारे में अभी क्या अपडेट है। तो देखिए कुछ ही देर में यहाँ पे एक लाइनिंग शो होगा, तब तक आप लोग कुछ देर वेट कीजिए। तो देखिए यहाँ पर लिख रहा है due to unavoidable reason second round seat allotment result of D C E C 2022 P M P M M course group has been delayed. तो आप लोग बोलिएगा आखिर कब आएगा। तो यहाँ पर लिखा है it will be publish soon, यानी जो आप लोग का रिजल्ट है या किसी भी हालत में 10 नवंबर के पहले पब्लिश कर दिया जाएगा। और यहाँ पे ठीक है, अब आप लोग बोलिएगा कि चेक कैसे होगा। और जैसे ही आप लोग का रिजल्ट पब्लिश हो-, होगा उसके बाद यहाँ पर लिखेगा second round seat allotment result publish है यार। तो आप लोग वहीं पर क्लिक करके अपना यूजर आईडी और पासवर्ड को डाल कर करके चेक कर पाएंगे कि आपको कौन से कॉलेज में कौन सा कोर्स मिला हुआ है।